Hello guys, welcome back to this channel. So friends, last video में हमने Vivo V30 और Vivo V29 smartphone को कंपेयर किया था। काफ़ी लोगों ने उस वीडियो को देखा है। अगर आपका भी कोई डाउट है दोनों स्मार्टफोन से रिलेटेड तो आप क्लियर कर सकते हो। बट आज के इस वीडियो में फ्रेंड्स हम Vivo V30 Pro smartphone को उसके प्रीडिसेसर Vivo V29 Pro से कंपेयर करने वाले हैं। एंड let's say इस बार हमें Vivo V30 Pro में Vivo क्या कुछ पैक करके देने वाला है। बट वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर चैनल पर नए आए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना फ्यूचर में ऐसे ही नॉलेजफुल वीडियोज़ के लिए। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। सबसे पहले फ्रेंड्स बिल्ड क्वालिटी डिज़ाइन वगैरह के बारे में बात करें तो डिज़ाइन में डेफिनेटली गाइस चेंज हुआ है। इस बार आपको यहाँ पर ओरा लाइट काफ़ी बड़े शेप में देखने को मिलेगी और जो कि फ्रेंड्स देखने में काफ़ी कूल लगती है, no doubt. But again smartphone में आपको प्लास्टिक फ्रेम मिलने वाला है और आपको स्मार्टफोन में कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 की प्रोटेक्शन भी दी जाएगी और ये सेम प्रोटेक्शन और प्लास्टिक फ्रेम हमें Vivo V29 Pro smartphone में भी मिलता है। तो build quality as it is होने वाली है। Even Vivo V30 Pro smartphone 7.5 mm thickness और 187 ग्राम वेट के साथ देखने को मिलेगा, जो कि again Vivo V29 Pro smartphone में ऑलमोस्ट सिमिलर रहता है। सो यहाँ पर फ्रेंड्स आपको कोई भी ज़्यादा डिफरेंस देखने को नहीं मिलेगा। सबसे पहले फ्रेंड्स डिस्प्ले के बारे में बात करें तो Vivo V29 Pro smartphone में 6.78 इंचेस का एक 1.5 का रेजोल्यूशन वाला 3D curved OLED panel आता है और यहाँ पर friends 10 bit colours, HDR ten plus वगैरह का सपोर्ट भी दिया गया है। बाकी बेजल्स वगैरह भी काफ़ी कम देखने को मिलते हैं। सो यहाँ पर डिस्प्ले क्वालिटी डेफिनेटली काफ़ी बढ़िया देखने को मिल जाती है और सेम डिस्प्ले गाइज आपको इस बार भी Vivo V30 Pro smartphone में देखने को मिलेगी। इवन दोनों स्मार्टफोन में 120 हर्ट्ज की हायर स्क्रीन रिफ्रेश रेट का सपोर्ट भी दिया गया है। बट डिफरेंस आपको ब्राइटनेस में देखने को मिलेगा because last time Vivo V29 Pro smartphone में 1300 नीट्स की पीक ब्राइटनेस का सपोर्ट दिया गया था और इस बार फ्रेंड्स आपको Vivo V30 Pro smartphone में ऑलमोस्ट डबल 2800 नीट्स की पीक ब्राइटनेस का सपोर्ट देखने को मिलेगा। तो आउटडोर कंडीशन में definitely guys Vivo V30 Pro smartphone की विजिबिलिटी इंसेन होने वाली है। सेकंड दोस्तों परफॉर्मेंस की बात करें तो यहाँ पर फाइनली इस बार आपको काफ़ी बड़ा अपग्रेड देखने को मिल जाएगा because last time हमें MediaTek Dimensity 8200 chipset देखने को मिला था और Vivo V27 Pro smartphone में भी सेम चिपसेट यूज़ किया गया था और यह चिपसेट 4 nm fabrication पर बेस्ड है और इसके अंततः स्कोर हमें 8 लाख तक देखने को मिल जाते हैं। सो डेफिनेटली यहाँ पर परफॉर्मेंस अच्छी खासी देखने को मिल जाती है। बाकी यहाँ पर L P D D R five RAM U F S three point one storage भी दी गई है। लेकिन friends Vivo V30 Pro smartphone में इस बार आपको MediaTek की तरफ से Dimensity 9200 प्लस चिपसेट देखने को मिलेगा। और इंटरेस्टिंग बात यह है कि ये चिपसेट भी 4 nm fabrication पर आता है, तो यहाँ पर आपको बैटरी ड्रेन भी काफ़ी कम देखने को मिलेगा। बाकी यहाँ पर 1.4 मिलियन तक अंततः स्कोर देखने को मिल जाते हैं। और इंटरेस्टिंग बात यह है कि गाइस स्मार्टफोन के साथ आपको BGMI के अंदर इस बार 90 FPS तक ग्राफिक सेटिंग भी देखने को मिल सकती है। बाकी यहाँ पर L P D D R five RAM के साथ U F S three point one storage भी आती है। और Vivo V30 Pro smartphone का टॉप वेरिएंट I guess आपको sixteen G B RAM two fifty six G B storage के साथ देखने को मिलेगा। एंड अब सबसे important part guys camera department की बात करते हैं। Vivo V29 Pro smartphone में fifty plus eight plus twelve megapixel का ट्रिपल कैमरा सेटअप दिया गया था और इसमें I M X seven double six V O I S main sensor, eight megapixel ultrawide और टेलीफोटो लेंस दिया गया था, जो कि टू एक्स ऑप्टिकल जूम के साथ आता है। और यहाँ पर four K sixty F P S video recording का सपोर्ट भी दिया गया था। लेकिन फ्रेंड्स इस बार आपको Vivo V thirty Pro smartphone के अंदर I M X nine twenty main sensor देखने को मिलेगा, जो कि फिफ्टी मेगापिक्सल का होने वाला है और यहाँ पर भी ओ आई एस का सपोर्ट दिया जाएगा। सो डेफिनेटली स्मार्टफोन में आपको कैमरा क्वालिटी काफ़ी इंप्रेसिव देखने को मिलेगी। और इस बार फ्रेंड्स अल्ट्रावाइड सेंसर भी अपग्रेड हुआ है और यहाँ पर आपको fifty megapixel Samsung Gen one ultrawide sensor देखने को मिलेगा। बाकी ट्वेल्व मेगापिक्सल का telephoto lens as it is होने वाला है, जहां पर आपको टू एक्स ऑप्टिकल जूम का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। एंड ऑफकोर्स स्मार्टफोन में four K sixty F P S video recording का सपोर्ट भी मिलेगा। फ्रंट की बात करें तो दोनों स्मार्टफोन में आपको Samsung Gen one fifty megapixel selfie shooter देखने को मिलता है और दोनों स्मार्टफोन में आपको four K sixty F P S front से भी वीडियो रिकॉर्डिंग का सपोर्ट देखने को मिलेगा। लास्ट में दोस्तों बैटरी और चार्जिंग के बारे में बात करें तो Vivo V twenty nine Pro smartphone में last time forty six hundred M H decent battery और eighty watt wired fast charging का सपोर्ट दिया गया था। And Vivo V thirty Pro smartphone में चार्जिंग अगेन सिमिलर होने वाली है, लेकिन बैटरी कैपेसिटी इंक्रीज की जाएगी और स्मार्टफोन में इस बार आपको फाइव थाउजेंड एम एच की बड़ी बैटरी देखने को मिलेगी। सो बैटरी बैकअप स्मार्टफोन में इस बार अच्छा होने वाला है और चार्जिंग डेफिनेटली काफ़ी बढ़िया देखने को मिलती है। एंड कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स के बारे में बात करें तो गाइस दोनों स्मार्टफोन में आपको सिंगल स्पीकर देखने को मिलते हैं, एक्स एक्सिस मोटर का सपोर्ट दिया गया है, N F C Widevine L one का सपोर्ट भी आता है। लेकिन friends Vivo V twenty nine Pro smartphone में ब्लूटूथ वर्जन फाइव पॉइंट थ्री के साथ वाईफाई सिक्स का सपोर्ट देखने को मिलता है और Vivo V thirty Pro smartphone में इस बार आपको लेटेस्ट वाईफाई सेवन और ब्लूटूथ वर्जन फाइव पॉइंट थ्री का सपोर्ट देखने को मिलेगा। तो कनेक्टिविटी डेफिनेटली गाइस काफ़ी बढ़िया होने वाली है। ओवरऑल गाइस कंक्लूजन की बात करें तो Vivo V twenty nine Pro से Vivo V thirty Pro smartphone पर आपको स्लाइड अपग्रेड देखने को मिलेगा। लेकिन फ्रेंड्स अगर आप already Vivo V twenty nine Pro user हो तो डेफिनेटली आपको Vivo V thirty Pro पर अपग्रेड नहीं करना है। लेकिन फ्रेंड्स अगर आप अपग्रेड करना चाहते हो तो ये भी चॉइस बढ़िया हो सकती है, बिकॉज यहाँ पर आपको फीचर्स काफ़ी बढ़िया देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों ये कुछ डिफरेंसेस आपको दोनों स्मार्टफोन में देखने को मिलेंगे। एंड आई होप आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आए तो लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना और डेली ऐसे ही स्मार्टफोन से रिलेटेड अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना।